जून का महीना है और राजस्थान की गर्मी की चर्चा हम हर साल करते हैं, लेकिन क्या हम माने कि सिर्फ biparjoy तूफान की ही वजह से ये राजस्थान के ज्यादातर जिले अभी बाढ़ की चपेट में?
देखिए, मई जून राजस्थान में तपती गर्मी का सीज़न होता है, गर्म हवाएं चलती है और टेम्परेचर पचास डिग्री के आसपास पहुंच जाता है। लेकिन इस वक्त के जो हालात हैं वो आप देख सकते हैं कि biparjoy तूफान ने किस तरीके से कहर बरपाया। मैं कैमरे से कुछ तस्वीरें बताने की कोशिश करूंगा कि पहाड़ से ऊपर आपको नजर आ रहा होगा, विजिबिलिटी काफ़ी कम है। ये जो तूफान है और उसके साथ में भारी बारिश का ये इलाका, जहां सामने आपको नजर आ रहा, जहां जहां कैमरा नजर आ रहा वहां पर कैमरे से देख सकते हैं। और यहाँ जो स्पीड ज़्यादा है इसलिए हमें सीधा खड़ा करने में काफ़ी मुश्किल हो रही है, क्योंकि आ, हवा की स्पीड के साथ में बारिश आ रही है और चक्रवाती तूफान की वजह से बारिश लगातार घूमती जा रही है। जैसे तूफान मूव कर रहा है, cyclone लगातार मूव कर रहा है चारों तरफ से। और ये पाली का इलाका जहां पर ट्रेन ट्रैक के अंदर पानी भर गया, इसलिए यहाँ ट्रेन यातायात प्रभावित हुआ। निचले इलाकों के अंदर पानी के अंदर, शहर के अंदर पानी भर गया। हम बा, अभी बाहरी इलाके के अंदर हैं। और इसके अलावा जो जोधपुर के अंदर है, जोधपुर में कई निचली बस्तियों में पानी भर गया, जहां मड पंप लगाए गए वहां पर अभी तक लोगों को निकाला जा रहा है, घर से रेस्क्यू किया जा रहा है। तो पूरा जो पाली, जोधपुर, जालोर और बाड़मेर का कुछ हिस्सा, बाड़मेर में कुछ कम हुई है जैसे जैसे तूफान आगे बढ़ता जा रहा। और इसका असर अब हम देख रहे हैं कि पश्चिमी राजस्थान से दक्षिणी राजस्थान और पूर्वी राजस्थान की ओर बढ़ रहा है। दक्षिणी राजस्थान यानी जो कोटा, टोंक का इलाका, उस तरफ ये तूफान और बारिश बढ़ती जा रही है। और पूर्वी राजस्थान का कुछ हिस्सा जहां पर करौली, सवाई माधोपुर का इलाका, वहां पर बढ़ रहा है। तो वहां पर प्रशासन ने अलर्ट जारी किया। तो कल हमें जो देखने को मिलेगा वो शायद इस इलाके के अंदर तूफान का और बारिश का असर ज्यादा हो सकता है। लेकिन आज जो दिन भर ऐसा लग रहा है कि ये पश्चिम राजस्थान का इलाका है जहां पर ये जो तूफान और बारिश का असर ज्यादा है। और ये पहली बार हुआ, पच्चीस साल का रिकॉर्ड टूटा बारिश का, भारी बारिश की वजह से। राजस्थान में जो असर हो रहा है, आप देखिए कि जो जो द्वारका के अंदर हुआ वहां cyclone का असर ज्यादा था, लेकिन राजस्थान में जैसे जैसे जो अरब सागर से तूफान पानी लेकर आया वो यहाँ पर इसलिए भारी बारिश हो रही है इस इलाके के अंदर तमाम। और ये पूरे सूखे इलाके हैं जहां पर ज्यादा बारिश नहीं होती है। जालोर का इलाका हुआ हो या बाड़मेर का इलाका हुआ हो या जोधपुर का इलाका हुआ हो, वहां पर इसलिए जो छोटे छोटे डैम्स हैं वो टूट रहे हैं। इसलिए एन डी आर एफ को लगाया गया है राजस्थान सरकार ने। और अभी सेना की मदद नहीं ली गई है, लेकिन सेना को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है कि अगर एन डी आर एफ से काम नहीं चलता तब सेना को बुलाया जा सकता है। अभी रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जो सांचौर का इलाका है जहां पर डैम की वजह से पानी भरा हो, या फिर पाली के कुछ इंटीरियर के इलाके बाली जहां रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, अलग अलग जगह पर हम कोशिश कर रहे हैं वहां पर भी रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, वहां पहुंचने की।
जी बिल्कुल बिल्कुल भवानी, तो biparjoy का कहर, जो तूफानी कहर है, वो राजस्थान के कई इलाकों में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। शुक्रिया भवानी फिलहाल इस तमाम जानकारी के लिए।
तो राजस्थान के कई इलाकों में भारी बारिश के चलते हालात बहुत ज्यादा खराब हो गए हैं। बाड़मेर के धनेऊ इलाके में पानी भर गया है।
और यहां पानी भर जाने की वजह से कई लोग फंस गए हैं, जिन्हें प्रशासन ने सुरक्षित निकाल लिया है। ये तस्वीरें हम वहां की दिखा रहे हैं जहां पे प्रशासनिक टीमें पहुंची और एक एक करके लोगों को रेस्क्यू किया। राजस्थान में तेज हवा के साथ हो रही मूसलाधार बारिश का असर रेल सेवा पर भी देखने को इस वक्त मिल रहा है।
रेलवे ने आज राजस्थान आने वाली बीस से ज्यादा ट्रेनों को रद्द कर दिया है। जोधपुर से आने जाने वाली सभी ट्रेनों को कल तक के लिए रद्द किया गया है।
वहीं बाड़मेर से होकर गुजरने वाली चौदह ऐसी ट्रेनें हैं जिसे रद्द कर दी गई हैं।